25 अप्रैल, पहला पाठ। संत पेत्रुस का पहला पत्र, अध्याय पाँच, पद संख्या पाँच से चौदह। और तुम नवयुवकों, अध्यक्षों की अधीनता स्वीकार करो। आप सब के सब नम्रतापूर्वक एक दूसरे की सेवा करें, क्योंकि ईश्वर घमंडियों का विरोध करता, किंतु विनम्र लोगों पर दया करता है। आप शक्तिशाली ईश्वर के सामने विनम्र बने रहें, जिससे वे आपको उपयुक्त समय में ऊपर उठाएँ। आप अपनी सारी चिंताएँ उस पर छोड़ दें, क्योंकि वे आपकी सुधि लेता है। आप संयम रखें और जागते रहें। आपका शत्रु शैतान दहाड़ते हुए सिंह की तरह विचरता है और ढूंढता रहता है कि किसे फाड़ खाएँ। आप विश्वास में दृढ़ होकर उसका सामना करें। आप जानते हैं कि संसार भर में आपके भाई भी इस प्रकार का दुख भोग रहे हैं। ईश्वर ने जो संपूर्ण अनुग्रह का स्रोत है, आप लोगों को मसीह द्वारा अपनी शाश्वत महिमा का भागी बनाने के लिए बुलाया। वे आपके थोड़े ही समय तक दुख भोगने के बाद आपको परिपूर्ण, सुथिर, समर्थ तथा सुदृढ़ बनाएगा। उसका सामर्थ्य आनंद काल तक बना रहता है। आमीन। मैंने आप लोगों को ढारस बंधाने के लिए ये संक्षिप्त पत्र सिल्वानुस से लिखवाया है, जिनको मैं अपना विश्वसनीय भाई मानता हूँ। मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि इसमें जो लिखा हुआ है वे ईश्वर का सच्चा अनुग्रह है। उस अनुग्रह में सुदृढ़ बने रहें। बाबुल की कलीसिया के सदस्य जो आपकी तरह ही ईश्वर के कृपा पात्र हैं, और मेरा पुत्र मरकुस आप लोगों को नमस्कार कहते हैं। प्रेम के चुंबन से एक दूसरे का अभिवादन करें। मसीह के सच्चे भक्तों, आप सबों को शांति।
ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य। मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूँगा। मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूँगा। मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूँगा। मैं पीढ़ी दर पीढ़ी तेरी सत्य प्रतिज्ञता घोषित करता रहूँगा। तेरी कृपा सदा बनी रहेगी। तेरी प्रतिज्ञा आकाश की तरह चिरस्थायी है। अनुवाक्य।
मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूँगा।
प्रभु, आकाश तेरे अपूर्व कार्य घोषित करता है। स्वर्गिकों की सभा तेरी सत्य प्रतिज्ञता का बखान करती है। आकाश में ऐसा कौन जो प्रभु के समान हो? स्वर्गदूतों में प्रभु के सदृश कौन? अनुवाक्य।
मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूँगा।
प्रभु, धन्य है वे प्रजा जो तेरा जयकार करती है और तेरे मुखमंडल की ज्योति में चलती है। वे दिन भर तेरे नाम पर आनंद मनाती और तेरे न्याय पर गौरव करती है। अनुवाक्य।
मैं प्रभु के उपकारों का गीत गाता रहूँगा।
जय घोष। हालेलुया। अनुवाक्य।
हालेलुया।
किंतु हम क्रूस पर आरोपित मसीह का प्रचार करते हैं। अनुवाक्य। हालेलुया।
हालेलुया।
संत मरकुस द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय 16 पद संख्या 15 से 20 तक। इसके बाद ईसा ने उनसे कहा, संसार के कोने-कोने में जाकर सारी सृष्टि को सुसमाचार सुनाओ। जो विश्वास करेगा और बपतिस्मा ग्रहण करेगा उसे मुक्ति मिलेगी। जो विश्वास नहीं करेगा वह दोषी ठहराया जाएगा। विश्वास करने वाले ये चमत्कार दिखाया करेंगे। वे मेरा नाम लेकर अपदूतों को निकालेंगे, नवीन भाषाएँ बोलेंगे और सांपों को उठा लेंगे। यदि वे विष पिएंगे तो उससे उन्हें कोई हानि नहीं होगी। वे रोगियों पर हाथ रखेंगे और रोगी स्वस्थ हो जाएँगे। प्रभु ईसा अपने शिष्यों से बातें करने के बाद स्वर्ग में आरोहित कर लिए गए और ईश्वर के दाहिने विराजमान हो गए। शिष्यों ने जाकर सर्वत्र सुसमाचार का प्रचार किया।
प्रभु उनकी सहायता करते और साथ-साथ घटित होने वाले चमत्कारों द्वारा उनकी शिक्षा को प्रमाणित करते रहे। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है।
ख्रीस्त की जय।